हमारा प्रस्ण है फतेह पूर्षिक्री के विशे में आप क्या जानते हैं फतेह पूर्षिक्री जो की एक हिस्टोरिकल पैलेस हैं एतिहासिक अस्थल है और खास करके यह अस्थल मुगल वन्स से सम्बन्नित हैं तो वहीं पूछा गया है कि फतेह पूर्षिक्री के विशे मे आप किया जानते हैं यहां से बहुत से प्रस्ण आते हैं चाहें उब्जेक्टिव हो या सब्जेक्टिव तो आये इसका आंसर देखते हैं फतेह पूर्शिक्री उत्तर प्रदेश में आगरा के समीप अकबर द्वारा बनाई गई नमेन राजधाने थी अर्थात फतेह पूर्शिक्री का अगर लोकेशन देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में आगरा सहर के समीप में हैं और अकबर के द्वारा बनाया गया यह नया राजधाने था यानि अकबर ने फतेह पूर्शिक्री को अपनी राजधाने बनाकर इसका निर्माण कारिय पुरा हुआ था और इसका निर्माण कारिय कब कंप्लीत हुआ तो गुजरात विजय के उपलक्ष में उसने इसका नाम फतेहपुर सिक्री रखा हम बता दे कि जब गुजरात अभियान करने गया था अकबर तो सबसे पहले वही पर उसने पुर्तगालियों से मिला था और सबसे पहले अकबर ने गुजरात में ही समुंद्र का दर्शन किया था उससे पहले अकबर समुंद्र को नहीं रेखा था तो जब वह गुजरात को जित लिया तो फतेव पुर्शिक्री के में गेट के रूप में उन्होंने पंद्रे सो बहत्तर इस्वी में बुलंद दरवाजा का निर्माल कराया अबूल फजल के सब्दों में अबूल फजल जो मुगल कालिन एक इतिहासकार था उसके सब्दों में उसके स्रेष्ट पुत्रों ने सिक्री में जन्म लिया था अर्तात फतेह पूर्षिक्री में अकबर के स्रेष्ठ पुत्रों ने जन्म लिया था। तथा शेख सलीम की दिव्य ग्यान युक्त आत्मा उनमें परविष्ठ हो गई थी। यानि कहने का मतलब है अकबर का उत्राधिकारी जहांगीर हुआ जहांगीर का बचपन का नाम सलीम था। और सलीम नाम क्यों रखा गया तो उस समय फतेह पूर्षिक्री में एक बहुत ही प्रसिद सुफी संत रहते थे। इनका नाम था सेख सलीम चिष्टी तो सेख सलीम चिष्टी से अकबर ज्यादा प्रभावित थे। इसलिए उन्होंने जहांगीर का नाम भी सलीम रखा। अर्थात फतेव पूर्षिक्री में अकबर के स्रेष्ट पुत्रों ने यानि बड़े पुत्रों ने जन्म लिया था। और ऐसा माना जाता है कि जो सेख सलीम चिष्टी थे उनकी दिव्य ग्यान युक्त आत्मा उनके पुत्रों में परविश्ट हो गई थी यानि परविश्ट कर गई थी। अतह अकबर ने पवित्र हीर्दय में इस अध्यात्मिक अस्थान को सुन्दर रूप करने की इच्छा प्रकट हुई। बादसाह ने नीजी परयोग के लिए भव्य भौनों के निर्मा किया ग्या दे दिया। फतेह पुर्शिक्री के भौन में हमें हिंदू तथा मुश्लिम वास्तु कला का प्रभाव निश्चित रूप से दिखाई देता है। कि अकबर मुश्लिम धर्म का था तो उसने केवल मुश्लिम कला को ही बढ़ावा दिया। बल्कि अकबर सभी धर्मों में सामंझस अस्थापित करना चाहता था। और इसका प्रभाव आप फतेः पूर्शिक्री के जो भी भौन है वास्तु कला है उसमें देख सकते हैं उसमें हिंदू तथा मुस्लिव वास्तु कला का प्रभाव दोनों का प्रभाव या तो मिश्रित रूप में मिल सकता है या अलग-अलग रूप में दर्साया गया है त तो वीडियो पसंद आया है तो चाइनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि इसी तरह का वीडियो आपको समय समय पर निलता रहे हैं धन्यवाद